क्या हाल है आप लोगों का? स्वागत है आपका इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का हिस्ट्री का चैप्टर नंबर थर्ड और चैप्टर का नाम है Nazism and the rise of Hitler. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हिटलर के बारे में, यानी कि इस पूरे सीरीज में हम पढ़ने वाले हैं हिटलर के बारे में और नाजिज्म के बारे में, यानी जो हिटलर की पार्टी पार्टी थी उसके बारे में। तो आइए हम शुरुआत करते हैं इस चैप्टर के टेक्स्ट को कि आखिर हमें क्या पढ़ाया जा रहा है इस चैप्टर के अंदर। तो देखिए, आप इस चैप्टर को जैसे ही खोलेंगे तो आपको जो पहला लाइन देखने को मिलेगा वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 1945। तो यानी कि इस चैप्टर की कहानी की शुरुआत की गई है 1945 से, जब हिटलर की हिटलर युद्ध हार चुका था, सेकेंड वर्ल्ड वार हार चुका था और जर्मनी जो है वो पूरी तरह से डिफ्यूट हो चुका था। उस समय में स्प्रिंग का सीज़न है। स्प्रिंग के सीज़न में एक 11 साल का लड़का है, जर्मन लड़का है, जिसका नाम है हेमंत। वो अपने बेड पर सोया हुआ है और उसने अपने माता पिता को बात करते हुए सुना। काफ़ी सीरियस टोन में वो बात कर रहे थे, काफ़ी सीरियसली बात कर रहे थे। उसके फादर जो कि एक बहुत ही जाने माने फिजिशियन थे और काफ़ी भारी स्वर में, काफ़ी सीरियस स्वर में अपनी वाइफ के साथ डिबेट कर रहे थे कि अब वो समय आ गया है कि या तो हमें पूरे परिवार को मार देना चाहिए या फिर उसके पिता को खुद ही आत्महत्या कर लेना चाहिए। और ये सभी बातें जो हैं ये लड़का सुन रहा था। तो उसके फादर कह रहे थे कि अब जो है, अब जो अलाइज हैं वो हमसे वैसा ही रिवेंज लेंगे जैसा कि हमने किया था ज्यूज़ के साथ और क्रिपल्ड लोगों लोगों के साथ। क्रिपल्ड यानी कि जो शारीरिक रूप से अक्षम है वैसे लोगों के साथ। तो अब यहाँ बात आता है कि ज्यूज़ ज्यूज़ तो आप समझ रहे होंगे, क्रिपल्ड भी समझ गए। अब यहाँ पर बात आता है कि अलाइज कौन थे। तो अलाइज, अगर आपने वर्ल्ड वार टू के बारे में पढ़ा होगा तो उसमें दो पावर्स थे, एक एक्सिस और दूसरी तरफ अलाइज। तो देखिए, अलाइज जो पावर थे उसमें आपका यूके आता है, यानी कि ब्रिटेन आता है, फ्रांस, फिर आपका आ, क्या कहते हैं यूएसए आता है, फिर यूएसएसआर, यूएसएसआर यानी कि आज का जो हम रसिया जानते हैं उसको मिला के कुछ रीजंस, ये सभी बड़े पावर्स थे। और एक्सिस में हम देखेंगे तो जापान, जर्मनी और इटली, ये सभी पावर्स एक्सिस में थे। तो अलाइज जो हैं वो जीत गए थे वर्ल्ड वार टू में, और जो एक्सिस पावर्स थे ये वर्ल्ड वार टू हार गए थे। तो इस वजह से उसके जो पिताजी थे मेहमत के, हेमत के, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान थे कि हम जब हार चुके हैं युद्ध और अलाइज ने हमारे इलाके पर कब्जा कर लिया है, तो अब जीतने के बाद वो हमारे साथ वही व्यवहार करेंगे जो कि हमने यहूदियों के साथ किया था या, या फिर क्रिपल्ड लोगों के साथ किया था। उसके अगले दिन, यानी जिस दिन ये बातचीत हुई, उसके अगले दिन जो हेमत था वो अपने पिताजी के साथ गया, यानी अपने पापा के साथ गया घूमने, और उन्होंने काफ़ी अच्छा समय गुजारा एक दूसरे के साथ, और उन्होंने चिल्ड्रन सॉन्ग भी गाए, काफ़ी घुमा फिरा। उसके बाद कुछ समय बाद जो हेमत था उसके फादर ने खुद को गोली मार ली, यानी कि उस, उन्होंने आत्महत्या कर ली। और इसके बाद हेमत को अभी भी वो दिन याद है जिस समय उसके फादर्स के जो, यानी कि उसके पिताजी के जो यूनिफॉर्म था और वो यूनिफॉर्म पूरी तरह से खून में सना हुआ था, क्योंकि उन्होंने खुद को गोली मारी थी तो उस वजह से वो खून में सना हुआ था। उस यूनिफॉर्म को घर के ही फायर प्लेस में जला दिया गया था। आ, तो इस चीज़ से वो इतना ज़्यादा ट्रोमा ट्रोमा ट्रोमासाइज हो गया था, यानी कि वो इतना ज़्यादा उससे सहम गया था, डर गया था, जो उसने सुना था और जो उसने देखा था, कि उसने अपने घर में करीब नौ सालों तक खाना खाने से इनकार कर दिया। वो डरता था कि कहीं उसकी माँ जो है, जैसा कि उसके पिताजी कहते थे, उसे पॉइजन ना दे दे, यानी कि उसे मारने की कोशिश ना करे। तो सोच सकते हैं कितना ज़्यादा वो डर गया था। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, हैमद जो है वो एक तरह से रियलाइज ये नहीं कर रहा था कि इन सभी चीज़ों का मतलब क्या होता है, क्या हो रहा था, क्यों पीछे की चीज़ें हुई और उसके पिताजी जो थे वो उतना डरे हुए क्यों थे। तो देखिए, यहाँ पर बात यह है कि उसके जो फादर थे, यानी कि हेमत के फादर, वो एक नाजी थे। नाजी का मतलब जो हिटलर की पार्टी थी उसके सपोर्टर थे और वो एडोल्फ हिटलर के एक कट्टर समर्थक थे। तो आप में से ज़्यादातर लोगों को पता होगा कुछ चीज़ें नाजीज के बारे में और हिटलर के बारे में। और आपको ये भी पता होगा कि जो हिटलर था वो पूरी तरह से डिटरमाइंड था कि वो जर्मनी को पूरे वर्ल्ड का एक माइटी पावर बनाएगा, यानी कि बहुत ही बड़ा महाशक्ति बनाएगा पूरे वर्ल्ड में। और उसका एम्बिशन था कि वो पूरे यूरोप को कैप्चर करे। और आपने ये भी सुना होगा कि हिटलर ने ज्यूज की काफ़ी ज़्यादा संख्या में हत्या कराई थी। तो देखिए, नाजिज्म ऐसा नहीं है कि हिटलर की पार्टी के आइडियोलॉजी को ही नाजिज्म कहा जाता है, और ऐसा केवल एक इंसिडेंट को हम नाजिज्म के एक्ट में हम नहीं रख सकते हैं। तो ये जो नाजिज्म आइडियोलॉजी है, ये पूरी तरह से एक सिस्टम है, एक स्ट्रक्चर है आइडियाज़ का, जिसमें कि पूरे वर्ल्ड और पूरे वर्ल्ड को एक न, पूरे वर्ल्ड को देखने का एक नज़रिया है और पूरे वर्ल्ड को समझने का या फिर उससे एक्ट करने का एक तरह का पॉलिटिक्स का पॉइंट ऑफ व्यू है। तो अगर हम ट्राई करें और समझने की कोशिश करें नाजिज्म क्या है और क्यों इस तरह की भावना आई, तो हमें बहुत सारी बहुत सारी चीज़ों को पढ़ना होगा आगे। तो let us see why Ahmed father killed himself after being basis of fear, after what the basis of fear was. तो अब हम देखते हैं कि आखिर अहमद के जो फादर थे उन्होंने खुद की uh, खुद खुद की हत्या क्यों कर दी, यानी कि उन्होंने आत्महत्या क्यों कर लिया। तो देखिए, अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम देखेंगे उसके बैकग्राउंड को। ये तो हमने एक तरह का इंट्रोडक्शन देखा। इंट्रोडक्शन के बाद अब हम देखते हैं कि आखिर रियलिटी में इंसिडेंट्स क्या हो रहे थे। तो देखिए, बात यह है कि मई 1945 में, यानी 1945 के मई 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 में जर्मनी जो है वो अलाइज के सामने कर सरेंडर कर चुका था। अलाइज कौन कौन थे ये आपको पता चल गया है। और anticipating what was coming, Hitler, his propaganda minister Goebbels and And his entire family committed suicide. तो देखिए ये सभी चीज़ें होने के बाद जो हिटलर था उसके साथ जो उसका मिनिस्टर था गोबेल्स, जो प्रचार, प्रचार मंत्री था गोबेल्स, और उसकी पूरी फैमिली यानी कि गोबेल्स की पूरी फैमिली और हिटलर की पूरी फैमिली, इन्होंने सुसाइड कर लिया एक बंकर में। ऐसा कहा जाता है कि बंकर में suicide collectively in his Berlin bunker in April. तो यानी कि मई में सरेंडर हुआ, उसके पहले ही अप्रैल में ही इन्होंने सुसाइड कर लिया था। At the end of war and international military tribunal at Nuremberg was set up to prosecute Nazi war criminals for crime against peace, for war crimes and crime against humanity. तो देखिए ये जो सुसाइड इन्होंने कर लिया, इसके बाद यानी कि युद्ध खत्म होने के बाद एक इंटरनेशनल मिलिट्री ट्रिब्यूनल यानी कि एक तरह का कोर्ट बैठा, जो कि कहाँ पर बैठा था, न्यूरेमबर्ग में बैठा था। और इसका उद्देश्य ये था कि जितने भी नाजीज लोग थे जो कि क्या कहते हैं युद्ध थोपने के आरोपी थे या फिर युद्ध करने के आरोपी थे, और जो ह्यूमैनिटी के खिलाफ उन्होंने जो क्राइम किया था, जैसे कि उन्होंने, उन्होंने ज्यूज़ की हत्या की थी और जो क्रिपल लोग थे उनकी हत्या की थी, इन सभी को सजा देने के लिए यो, ये कोर्ट बैठा। तो देखिए जर्मनी का जो कंडक्ट था ड्यूरिंग द वार, स्पेशली वैसे एक्शंस, तो अब मैं इसको आगे कर देता हूँ तब आप समझ पाएंगे। तो यहाँ देखिए आप देखेंगे तो अलाइज का आपको मीनिंग यहाँ पर बताया गया है। Allies power initiate, initially led by UK and France, UK और फ्रांस शुरुआत में थे, लेकिन 1941 में यूएसएसआर और यूएसए ने उन पावर्स को ज्वाइन कर लिया था और इन्होंने जर्मनी, इटली और जापान जो कि एक्सिस पावर्स थे इनके खिलाफ युद्ध लड़ा था। ये तो ये चीज़ें मैंने आपको पहले ही बता दी है, तो इस चीज़ को ध्यान रखें तो आपको डिफरेंट चीज़ें समझने में सम, आ, आसानी आएगी। तो देखिए अब हम नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं। Germany's conduct during the war, specially those actions which came to be called crime against humanity, humanity, raised serious moral and ethical questions and invited worldwide condemn-, condemnation. What was these acts? तो देखिए यहाँ पर एक चीज़ की बात की जा रही है कि देखिए जर्मनी का जो कंडक्ट था, यानी जर्मनी ने जो चीज़ें की थी वैसी चीज़ें जो कि क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी कहा जाती है, कही जाती हैं, उन्होंने एक बहुत ही सीरियस मोरल और एथिकल क्वेश्चन उठाया और इसको लेकर पूरे विश्व की ओर से, यानी कि विश्व के लगभग हर एक देश ने एक कंडेम किया इस चीज़ को कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। और ये क्या चीज़ें थी, इन चीज़ों को हम आगे पढ़ेंगे। तो देखिए वर्ल्ड वार टू जब चल रहा था, यानी सेकेंड वर्ल्ड वार जब चल रहा था, उसी के बैकग्राउंड में यानी कि एक तरफ तो पूरी, अ, जर्मनी की सेना युद्ध लड़ रही थी दूसरे, अ, जो अलाइड पावर्स थे उनके खिलाफ, लेकिन जो ज-, जर्मनी था यानी कि जो हिटलर था उसने अपने देश के अंदर भी एक तरह का जीनोसाइडल वार छेड़ दिया था। जीनोसाइडल वार का मतलब यह हुआ कि जीनोसाइडल का मतलब होता है कि killing on large scale leading to destruction of large section of people, यानी कि कोई एक, अ, सोसाइटी का एक ग्रुप है जिसको पूरी तरह से हत्या कर दिया जाए, यानी कि अगर एक दो हत्या नहीं पूरी सोसाइटी को हत्या किया जाए, हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, इस तरह से, तो उसे हम जीनोसाइड कहते हैं। Which resulted in mass murder of selected group of innocent civilians of Europe. तो देखिए जो सेकेंड वर्ल्ड वार के बैकग्राउंड में जर्मनी में जो जिनोसाइडल वार चल रहा था उसमें मास मर्डर किया था, बहुत ज़्यादा संख्या में मर्डर किया गया था एक सेलेक्टेड ग्रुप्स लोगों के, एक सेलेक्टेड ग्रुप को जो कि एक तरह के इनोसेंट सिविलियंस थे यूरोप के। और ये जो संख्या अगर हम इस, इस पूरे मर्डर की संख्या देखें तो संख्या में करीब 6 मिलियन ज्यूज, 6 मिलियन ज्यूज यानी कि करीब 60 लाख यहूदियों की हत्या की गई थी, 2 लाख जिप्सीज की हत्या की, की गई थी, 1 मिलियन यानी करीब 10 लाख पॉलिश जो नागरिक थे उनकी हत्या की गई थी, और सत्रह, सत्तर हजार German who were considered mentally and physically disabled, यानी सत्तर हजार वैसे लोग जो कि मेंटली और फिजिकली डिसेबल्ड थे उन लोगों की हत्या की गई थी। तो देखिए इसके अलावा भी बहुत सारे पॉलिटिकल जो अपोनेंट्स थे, क्या कहते हैं नाजीज के यानी कि हिटलर के, उनकी भी काफ़ी ज़्यादा संख्या में हत्या की गई थी। जो नाजीज थे उन्होंने एक बहुत ही अलग तरीका का उपाय निकाला था लोगों की हत्या करने का, और इसके लिए वो एक गैसिंग, गैसिंग चेम्बर उन्होंने बना कर रखा था, और that is by gassing them in various killing centres like Auschwitz. Nuremberg tribunal sentence only eleven leading Nazis to death. तो देखिए बहुत सारे किलिंग सेंटर्स बना कर रखे गए थे जहां पर गैस, जहरीले गैस में एक ट्रेन जैसा एक होता था मशीन, उसमें बैठा कर उन्हें भेज दिया जाता था अंदर, और वो अंदर जहरीले गैस से मर जाते थे। तो इस तरह का बहुत सारे किलिंग सेंटर्स बैठाए गए थे, हाँ, और वहीं पर इन लोगों की हत्या की जाती थी। तो इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं, और जो न्यूरेमबर्ग ट्रिब्यूनल बैठा था यानी जो कोर्ट बैठा था कि जो नाजीज को सजा देना है, तो उस कोर्ट में केवल 11 लोगों को की, की, को डेथ की पेनाल्टी दी गई यानी मौत की सज़ा दी गई, और उसके अलावा बहुत ज़्यादा संख्या में लोगों को लाइफ इम्प्रिजनमेंट दिया गया। और the retribution did come, yet the punishment of the Nazis was far, far short of the brutality and extent of their crimes. तो देखिए रिट्रीब्यूशन तो हुआ, लेकिन जो पनिशमेंट नाजीज को दिया गया वो उनके द्वारा किए गए ब्रूटैलिटी और जो उनका जो क्राइम किया गया था उस एक्सटेंट के मुकाबले बहुत ही कम था। तो उसका देखिए रीज़न ये था कि जो अलाइज पावर्स थे वो नहीं चाहते थे कि जर्मनी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा हार्श हुआ जाए और बहुत ही ज़्यादा कड़े कानून लगाए जाए या फिर बहुत ही कड़ा सजा दिया जाए, जैसा कि फर्स्ट वर्ल्ड वार में किया गया था। और ये माना जाता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार में इतना ज़्यादा हार्श, क्या कहते हैं, युद्ध, युद्ध हारने के बाद इतना ज़्यादा हार्श चीज़ें थोपी गई थी जर्मन, जर्मनी के ऊपर कि वही वो रीजंस थे कि सेकेंड वर्ल्ड वार को जन्म आगे चल कर दिया उसी, उन्हीं चीज़ों ने।
तो सभी लोगों को ये फील हुआ कि जो नाजी जर्मनी यानी हिटलर का जो राइज हुआ था, उसका एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी था कि जो जर्मनी को जो एक्सपीरियंस झेलना पड़ा फर्स्ट वर्ल्ड वार हारने के बाद, और जो उसके ऊपर जो चीज़ें थोपी गई थी उन सभी चीज़ों को थोपने के बाद, यानी कि आ, क्या कहते हैं, लोगों में बहुत ही गुस्सा था, लोग नाखुश थे कि हम आखिर क्यों हार गए फर्स्ट वर्ल्ड वार, और ये जो सलूक हमारे साथ किया गया है इन सभी देशों के द्वारा यानी अलाइड पावर्स के द्वारा, ऐसा नहीं किया जाना चाहिए था। तो देखिए अब हम आगे बढ़ते हैं और फर्स्ट हमारा टॉपिक है birth of the Weimar Republic. तो यहाँ तक हमने इंट्रोडक्शन देखा इस चैप्टर का। अब हम पढ़ेंगे इस चैप्टर के पहले टॉपिक को, birth of the Weimar Republic. तो इस टॉपिक को हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में, जिसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप नीचे डिस्क्रिप्शन देखें, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा। और प्लेलिस्ट का भी लिंक मैं दे दूंगा, आप वहां से सारे वीडियोस को देख सकते हैं एक जगह पर। तो मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।